जोदिश शास्त्र में बारह राशियों का जिक्र होता है बता दें आपको कि राशिय के अनुसार विक्तिके सभाव और भविश्य से जुड़ी कई जानकारिया प्राप्त की जा सकती है वहीं आज हम अपने स्रोपोर्ट में बात करने जा रहे हैं इन साथ राशियों की जिनकी चमकाएंगे किसमत सूर्य देव इनको बहुत जादा लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है बता दे आपको कि ग्रहों की चाल में परिवर्तन होता रहता है जिससे मनुष्य की जीवन में कई तरह के बदलाब देखने को मिलता है जैसा कि हमने बताया कि जो कि शास्त्र में बारह राशियों का जिक्र होता है बता दें आपको कि ग्रहों की चाल में परिवर्तन का सीधा प्रभाव की नबारहर राश्यों पर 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 रहे हैं तो भी बता दें आपको कि इन साथ राश्यों के लिए बहुत जादा लाभ मिलता हुआ नजर आ रहा है बजनस में कोई बड़ी देल होने से धनलाब का योग बन रहा है यदि आप निवेश करना चाहते हैं तो बड़ों से सलाह लेकर मित्रों से सलाह मश्वरा करके आप अपने विवेक के अनुसार अपने समझ के अनुसार निवेश करें महनत और लगन के साथ कारी करेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी यदि आप किसी कॉंपटिशन या प्रतियोगी परिक्षाओं के तैरी कर रहे हैं तो सफलता मिलने का योग बन रहा है यदि आप जौब करते हैं तो बोस आपकी कारे से प्रभावित होकर आपकी तारीफ कर सकते हैं आपकी सेल्वी बढ़ेगी जी हाँ बता दे आपको की महनत और लगन के साथ कारी करेंगे तो सफलता जरूर मिलेगी क्या भागिशाली राशिया कौन कंसी हैं यह साथ भागिशाली राशिया है मेश राशी, मिथुन राशी, करक राशी, कन्या राशी, तुला राशी, सिंख राशी और कुम्भ राशी बता दें आपको क्या में पूरी जानकारी वबसाइट चौन ने जगों सही प्राप्थी है जानकारी कैसे लगी आप हमें कमिल बॉक्स में कमिल कर जरूर बताएट नेक्स राणी स्प्रिच्वल रेपोर्ट